हमें बताएँ, जो अल्पसंख्यक छात्रावास जो बनने जा रहा है वार्ड पचानवे में और जिसको सरकार ने ज़मीन पाँच हज़ार वर्ग गज ज़मीन जो दी आवंटन की है, तो उसके विरोध में आप लोग कल सांगानेर आह्वान प्रताप नगर के लिए आह्वान कर रहे हैं, तो वो क्या कारण है जिसके कारण आप लोग आह्वान कर रहे हैं?
देखिए, सांगानेर जो है, सांगानेर विधानसभा बड़ा शांत प्रिय इलाका है। यहाँ कभी न तो हिंदू में न मुस्लिम में कभी झगड़े होते हैं। जो पुराने मुस्लिम हमारे यहाँ रह रहे हैं उनके हमारे आपस में बड़े अच्छे व्यवहार हैं, भाईचारा है। लेकिन ये मुस्लिम छात्रावास या अल्पसंख्यक छात्रावास के नाम से दे रहे हैं, ये इसमें अल्पसंख्यक के नाम से इस संस्था में न तो कोई जैन मौजूद था, न कोई सिख मौजूद था, न कोई बुद्ध मौजूद था। इन्होंने भाइयों भाइयों ने मिलकर के ये वक्फ बोर्ड को ये ज़मीन अलाट करी है। हमारा सांगानेर का सर्व समाज इसके खिलाफ है और हमने सरकार से पहले निवेदन किया था कि भाई इसको यहाँ देने की बजाय इनके जो शांत प्रिय इलाका जो इनका है रामगंज है, इनके करबला में दे दिया जाए या रामगढ़ मोड़ पे इनकी मुस्लिम यूनिवर्सिटी है वहाँ दिया जाए, या हिंदू बाहुल्य क्षेत्र में और पुराने कुछ जो अल्पसंख्यक लोग रहते हैं इन इस क्षेत्र में हमारे को दे करके हमारे आपस में भाईचारे को आप है जो दरारें डालने का प्रयास मत करें। कांग्रेस सरकार हो चाहे बीजेपी सरकार हो, हम सरकार के खिलाफ नहीं हैं, सरकारों की गलत नीतियों के खिलाफ रहते हैं हमेशा। पूर्व में बीजेपी सरकार ने भी यहाँ हज हाउस बनाने का प्रयास किया था, सर्व समाज ने इसका विरोध किया और उस सरकार को कैंसिल करना पड़ा। अभी कांग्रेस सरकार को भी, हम कांग्रेस सरकार के खिलाफ नहीं हैं, सर्व समाज इस काम के खिलाफ है, इनकी नीतियों के खिलाफ है कि आप हिंदू बाहुल्य क्षेत्र में ये अल्पसंख्यक छात्रावास के नाम से आप जो दे रहे हैं, ये जिसको दे रहे हैं ये वक्फ बोर्ड को दे रहे हैं, अल्पसंख्यक को नहीं दे रहे हैं। आप ये दे रहे हैं वक्फ बोर्ड को ज़मीन दे रहे हैं, तो क्या वक्फ बोर्ड की ज़मीन पे अल्पसंख्यक लोग जा पाएंगे? ये हमारा जो विरोध है, पूरे सांगानेर का सर्व समाज का विरोध जो है वो इसी का विरोध है कि आप इस छात्रावास को यहाँ से कैंसिल करके करबला में दें, निःशुल्क दें, अपने पैसों से दें, जैसे भी देना चाहें वो दें। सरकार का हमारा कोई ऐसा वो नहीं है, लेकिन हम यहाँ सांगानेर में किसी भी प्रकार से इसको अल्पसंख्यक छात्रावास को स्वीकार नहीं करेंगे। और अगर ऐसा कुछ आप हमारे को संतुष्ट करने के लिए कहना चाहते हैं कि ये साहब इसमें ये कुछ हिस्सा जैन समाज का रहेगा, कुछ हिस्सा हिस्सा बुद्ध समाज का रहेगा, तो भी हमें यहाँ नहीं चाहिए। हम अगर ये छात्रावास देना है तो अल्पसंख्यक छात्रावास आप करबला में दीजिए, रामगंज में दीजिए, इनकी मुस्लिम यूनिवर्सिटी बनी है वहाँ दीजिए, इनकी वो जामिया मस्जिद के पास में वो कोई यूनिवर्सिटी बनी हुई वहाँ दीजिए। यहाँ हमारा सांगानेर में सर्व समाज का विरोध है। इसमें हमारे आपस के पुराने जो रह रहे हैं हमारे मुस्लिम भाई, उनका और हमारे आपस का बहुत अच्छा प्रेम है, हम मिल कर के रहना चाहते हैं। लेकिन ये सरकारें आती हैं और आपस में हमारे को लड़ाने के लिए बाहर के असामाजिक तत्व ये छात्रावास दे रहे हैं, तो क्या यहाँ के लोग रहेंगे, यहाँ के बच्चे रहेंगे? बाहर के असामाजिक बच्चे आएंगे और वो यहाँ रहेंगे, वो अपनी गतिविधियाँ करके निकल जाएंगे और यहाँ रहने वाले हमारे स्थानीय मुस्लिम भाई जो हैं,
तो उससे क्या समस्याएं आएंगी अगर अल्पसंख्यक छात्रावास यहाँ बन जाएगा तो क्या क्या आगे सामना करना पड़ेगा?
यहाँ अगर अल्पसंख्यक छात्रावास बन जाता है तो यहाँ हिंदू क्षेत्र जो है, हिंदू बहुल्य जो है, ये यहाँ से हिंदुओं को पलायन करना पड़ेगा, ये हिंदू नहीं रह सकते। इससे पहले भी कुछ यूपी बिहार के 35 सेक्टर में लोग आके रहे हैं। इससे पहले बानवे में 70 परसेंट पैंतीस सेक्टर में हिंदू समाज रहता था, लेकिन ये दो तीन चार पाँच दस लोगों ने इन्होंने खरीदने के बाद में अपने हिंदुओं के या ब्राह्मण समाज का किसी का मकान है, उसके घर के बाहर में ये खा पी के हड्डी फेंक दी, उसने दूसरे दिन उसको बेचना निकाल दिया। वो मकान जो लाख रुपए का था वो मकान पच्चीस हज़ार रुपये में निकाल करके वहाँ से सेफ एरिया में ये अपना हिंदू बहुली क्षेत्र में चला गया। तो हमें ये समस्या है कि पहली बात तो इसमें बाहर के छात्र छात्र रहेंगे, यहाँ के लोकल छात्र नहीं रहेंगे। इससे पुलिस प्रशासन को भी बहुत बड़ी समस्या का सामना करना पड़ेगा, यहाँ के समाज को भी बड़ा समस्या का सामना सामना करना पड़ेगा। और बाकी हमारे जो पुराने मुस्लिम जो रह रहे हैं यहाँ के, जो स्थानीय पुराने वर्षों से पुराने हैं, उनको भी ये इसका सामना करना पड़ेगा। वो तो लड़ाई झगड़ा करके निकल जाते हैं और फिर आपस में हिंदू मुस्लिम का झगड़ा पैदा हो जाता है, जबकि उनका हमारा कोई लेना देना नहीं होता है।
तो जो आप लोगों ने कल सांगानेर आह्वान बंद करने का जो आह्वान किया है, तो वो कौन कौन से एरिया हैं जिसको आप लोग कल बंद हो रहेंगे या क्या रहेंगे?
ये पूरा सांगानेर विधानसभा क्षेत्र आता है। कल हमारे पास साथ में मानसरोवर के व्यापार मंडल के अध्यक्ष भी बैठे हुए थे, वो कह रहे थे हम भी मानसरोवर बंद करके और यहाँ आएंगे। बाकी सांगानेर और प्रताप नगर का एरिया जितना भी आता है, बिलवा तक भी, बिलवा के लोग भी आए थे, उन्होंने भी कहा साहब हम इसको बंद करके और फिर हम यहाँ आपकी इसमें शामिल होंगे धरने में।